दोस्तों, काफ़ी सारे लोग चाहते हैं आज के डेट में csc center खोलना, तो क्या csc center आज के डेट में खोलना सही रहेगा आपके लिए या नहीं रहेगा? क्योंकि आज के इस video में हम आपको पांच टॉपिक को क्लियर करेंगे। यकीन मानिए इस video को अगर आप देख लेते हैं तो फिर आप csc center खोलना चाहते हैं तो आपके मन में जो भी ये डाउट चल रहा होगा सारा डाउट क्लियर होगा कि कैसे क्या होगा। सबसे पहला डाउट क्लियर करेंगे कि क्या आज के डेट में csc center खोलना चाहिए, csc center खोलेंगे तो कितना आपको प्रॉफिट होगा, कितने दिनों में ये csc center आपका चल सकता है और साथ ही एक दिन में आप कितना कमा सकते हैं। ऐसे बहुत सारे डाउट आपका आज के इस video में हम क्लियर करने वाले हैं। लगभग पाँच छः ऐसे टॉपिक है जो आपके लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है। सबसे पहला टॉपिक आज के इस video में हम समझते हैं कि क्या आज के डेट में csc center खोलना सही है। तो बिल्कुल आज के डेट में भी csc center खोलना बिल्कुल सही है, लेकिन इसके लिए एक चीज़ ध्यान रखिए, जगह जो है काफ़ी बेहतरीन होना चाहिए। हम आपको कुछ ऐसे जगह भी बताएंगे, अगर उस जगह पे आप आज के डेट में भी csc center खोलते हैं तो आपको काम के लिए सोचना नहीं पड़ेगा, लगातार आपके लिए काम आएगा, काफ़ी मात्रा में काम आपको आएगा, बैठ कर आप नहीं रह सकते हैं। तो वो जगह क्या है आपको हम आगे बताएंगे, video को आप अंत तक जरूर देखिए। कितना प्रॉफिट है, देखिए csc center लेने से पहले कुछ चीज़ों को आप समझ लीजिए। csc center direct आप नहीं लीजिए, इसके लिए कुछ प्रशिक्षण लीजिए, किसी भी साइबर कैफे में कुछ दिन आप काम करिए। अगर आपको लगता है कि आप ये सारे काम कर सकते हैं, जैसे किसी का भी जाति आवासीय ऐप बना सकते, किसी का राशन कार्ड अप्लाई कर सकते, किसी का ड्राइविंग लाइसेंस अप्लाई कर सकते, इनकम टैक्स पे कर सकते हैं, पैन कार्ड बना सकते हैं, आधार कार्ड में कुछ भी करेक्शन कर सकते हैं। तो ये सारी काम का नॉलेज अगर आपके पास होता है तभी जाकर एक common service center आपको खोलना चाहिए। ये नहीं कि अगर ये सब आपके अंदर नहीं है, ये सब काम आप नहीं कर सकते तो common service center आप खोल कर भी कुछ भी नहीं कमा सकते। रीज़न क्या है कि जो भी कस्टमर अगर, अगर आपके पास आता है किसी काम को करवाना, अगर वो काम आप उनको बेहतर ढंग से नहीं करके देते तो कस्टमर फिर दोबारा आपके शॉप पे कभी नहीं आएंगे। इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। तो इसलिए एक common service center खोलने से पहले आप कोशिश करें किसी भी common service center पे कुछ दिन आप रहे, वहाँ पे प्रशिक्षण ले, वहाँ पे सीखे कि ये सारे काम को कैसे किया जाता है, कैसे कस्टमर के साथ बिहेव किया जाता है, किस प्रकार उनको डील करना है, ये सब सीखना आपको होगा, तब जाकर आपको common service center खोलना चाहिए। ये कितने दिनों में चल सकता है, तो देखिए इसका कोई समय सीमा नहीं है। अगर आप किसी काम को छोड़कर सिर्फ common service center के लिए आते हैं कि सोचते हैं कि इसको खोलकर हम एक दिन में ही दस हज़ार बीस हज़ार कमाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। किसी भी शॉप को ओपन करने से पहले आप सोच लें कि छः मंथों तक आपका फैमिली कैसे चलेगा, इस चीज़ों को भी आप ध्यान रखें, क्योंकि आज खोलेंगे आज से ही कोई बिजनेस चलना स्टार्ट नहीं होता, उसके लिए आपको समय देना ही होगा। कम से कम आपको छः महीना समय देना ही होगा। हो सकता है आपका एक महीना बाद भी जो है ग्रोथ पकड़ ले, क्योंकि जगह के ऊपर डिपेंड करता है। तो किस जगह पे आपको खोलना चाहिए वो तो हम आपको आगे बताएंगे। अब आइए समझते हैं कि csc center खोलने के लिए सबसे बेहतरीन जगह कौन सा है, किस जगह पे आपको csc center खोलना चाहिए ताकि आपका csc center पे काम का कमी नहीं रहे। देखिए ऐसे पाँच छः जगहों का नाम हम बताएंगे जहां पे अगर आप common service center खोलते हैं तो यकीन मानिए आपके पास काम की कमी कभी नहीं रहेगी। जैसे किसी भी डीटीओ ऑफिस के बाहर आप खोल सकते हैं, वहाँ पे काम का आपका जो है कमी नहीं रहेगा, क्योंकि वहाँ पे महीने में लाखों प्रकार के लोग आते हैं अपने काम को लेकर। वहाँ पे आपको driving licence, PAN card, Aadhaar card, ये ऐसे बहुत सारे काम आपको मिल जाएंगे। आपको डीटीओ ऑफिस के बाहर अगर आप शॉप रखते हैं तो। इससे अगर किसी कंपनी के बाहर भी अगर आप अपना शॉप खोलते हैं, वहाँ भी काफ़ी मात्रा में लोग आएंगे, जहाँ से आपको अपना इनकम टैक्स पे करवाएंगे, बहुत सारे फॉर्म वहाँ से फिलअप आपको करवाएंगे। किसी स्कूल या किसी ऑफिस के बाहर भी आप ये शॉप ओपन कर सकते हैं, जहाँ भी आपको काम की कमी नहीं रहेगी। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के बाहर भी आप अपना शॉप खोल सकते हैं, जहाँ भी आपको काफ़ी सारे काम मिल सकते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जगह है, इस जगह पे अगर आप common service center खोलते हैं तो यकीन मानिए आपका शॉप जो है हंड्रेड परसेंट चलेगा ही चलेगा। अब देखिए csc center लेने के लिए आपके पास कुछ मशीन होना भी ज़रूरी है। मशीन मतलब आपका पास एक बेहतरीन लैपटॉप होना चाहिए जिसका सारा कुछ सही हो, जो कि लेटेस्ट प्रोसेस के साथ आता हो। एक आपके पास फिंगर डिवाइस होना चाहिए जिससे आप किसी भी कस्टमर का केवाईसी भी कर सकते हैं, पैसा निकासी का काम कर सकते हैं। तो ये सब काम करने के लिए आपके पास मर्फो मंत्रा स्टार्टिक का डिवाइस होना चाहिए। एक अच्छा सा प्रिंटर होना चाहिए जहाँ से आप सारे कामों को स्कैन कर सकते हैं, जो भी फॉर्म आता है उसको स्कैन कर सकते हैं, प्रिंट आउट दे सकते हैं, आधार कार्ड प्रिंट कर सकते हैं, पैन कार्ड प्रिंट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक प्रिंटर भी चाहिए। तो ये सारे काम करने के लिए लगभग आपका जो खर्चा आएगा, उम्मीद रखिए डेढ़ लाख के करीब में अगर आप ये सारी चीज़ों को बेहतरीन ढंग से लेते हैं तो डेढ़ लाख तक आपका खर्चा आ जाएगा। फिर आपका शॉप जहाँ भी आप लेंगे उसका जो भी खर्चा आएगा वो अलग से आपको देना पड़ सकता है। तो ये एक common service center खोलने से पहले इस चीज़ों को आपको खास ध्यान रखना चाहिए कि क्या हमें common service center खोलना चाहिए या नहीं। ये सारी चीज़ों का अगर आपके पास नॉलेज है जो कि हमने आपको बताया, ये सारे काम आप कर सकते हैं, तो बिल्कुल आप आज के डेट में भी एक common service center खोल सकते हैं और बेहतरीन कमाई कर सकते हैं, जिसकी हमने पूरी प्रोसेस आपको समझाया। अब इसके लिए किस प्रकार आवेदन करना है, जिसके लिए हमने video बनाया है, वो video का लिंक यहाँ मिलेगा, जाकर देखिए किस प्रकार अप्लाई करना है। कोई डाउट है आप कमेंट करिए। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।